हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज हम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मुद्दे पर बात करने वाले हैं, यानी कि मार्केट में जो क्रैश हुआ है उसके पीछे की पांच मेजर रीज़न जानने वाले हैं जो कि बिल्कुल वैलिड रीज़न नज़र आते हैं। और यहाँ से हम इस वीडियो में पता लगाएंगे कि आखिर ये जो गिरावट है वो कहाँ तक जाएगी, क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हुए नजर आ रहे हैं कि जो share market है, जो निफ्टी है, वो पंद्रह हज़ार तक भी जा सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये कितना पॉसिबल है हम इस वीडियो में पता लगाने का ट्राई करेंगे। अगर आपको टाटा पावर के बारे में पूरी केस स्टडी देखनी है कि आखिर वो शेयर आपको कैसा परफॉर्म करते हुए नजर आ सकता है और करेक्शन के पीछे के रीजंस क्या हैं, तो आप मेरा दूसरा चैनल checkout कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराई हुई है। तो यहाँ पे अगर आज आप देखोगे तो मार्केट में एक भयंकर गिरावट हुई। करीबन सेंसेक्स में आपको साढ़े चौदह सौ पॉइंट्स की गिरावट है, निफ्टी में चार सौ सत्ताईस पॉइंट की गिरावट है, निफ्टी बैंक में एक हज़ार सतहत्तर यानी कि one zero double seven points की गिरावट है, तो वहीं मिड कैप में आठ सौ पॉइंट के आसपास की गिरावट है। तो डेफिनेटली ढाई परसेंट से तीन परसेंट का करेक्शन इंडाइसिस में देखने को मिला। इसी को हम यहाँ पे क्रैश बोलते हैं, क्योंकि अगर आप देखोगे एक परसेंट तक का भी अगर करेक्शन इंडाइसिस में आ जाता है तो वो भी बहुत बड़ा करेक्शन होता है, लेकिन यहाँ तो आपको करीबन तीन परसेंट के आसपास का करेक्शन देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा करीबन 1785 शेयर्स में गिरावट है और वहीं 190 शेयर्स ही ऐसे हैं जिनमें आपको पॉजिटिव साइड मूवमेंट देखने को मिला है। रीज़न पता करने से पहले मैं आपको यहाँ पे ये भी दिखा देता हूँ कि आखिर कौन से स्टॉक्स में अपसाइड है और कौन से में डाउनसाइड ज़्यादा देखने को मिला है। हनीवेल, मारिको, पिडिलाइट और आईपीसीए लैब्स, जिनमें आपको करीबन आधे परसेंट से ढाई परसेंट तक का positive movement. RBL, Gujarat gas, Bajaj Finserv, L and T finance, जिसमें आपको साढ़े छः परसेंट से साढ़े बाईस परसेंट से ज़्यादा की गिरावट है। आरबीएल में तो आज तेईस परसेंट तक का मूवमेंट गया था डाउन साइड पे। उसके पीछे का अगर आपको रीज़न जानना है कमेंट में आप जरूर बताइए, मैं एक पर्टिकुलरली वीडियो उस पर बना सकता हूं अगर मुझे मेजरली कमेंट मिल जाते हैं तो। तो ये तो मैंने ओवरऑल मार्केट का आपको हालचाल बता दिया, इससे तो आपको पता चल गया होगा कि जो मार्केट है उसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। पोर्टफोलियो भी अगर आप अपना ओपन करके देखोगे तो दस में से नौ स्टॉक आपको रेड में नज़र आ रहे होंगे और हो सकता है किसी किसी के तो दसों स्टॉक ही जो है वो आपको यहाँ पर रेड में ही नज़र आ रहे होंगे। तो डेफिनेटली इस अकॉर्डिंग गिरावट है। अब इसके पीछे के रीजंस क्या हैं तो मैं एक एक करके आपको यहाँ पर रीज़न बताता हूँ।
सबसे पहला रीज़न निकल के आता है ग्लोबल सेल ऑफ, यानी कि अगर आप देखोगे तो केवल और केवल इंडियन मार्केट में नहीं, आपको यहाँ पे पूरे ग्लोबल मार्केट में ही बिकवाली का माहौल नज़र आ रहा है। एशियन मार्केट भी अगर आप देखोगे करीबन दो परसेंट से साढ़े तीन परसेंट की गिरावट दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। यूएस मार्केट के अगर फ्यूचर्स देखो तो यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा गैप डाउन ओपनिंग नज़र आ रही है। साथ ही यूरोप मार्केट भी अगर आप देखोगे करीबन डेढ़ परसेंट से टू पॉइंट टू परसेंट का यहाँ पे आपको डाउन साइड मूवमेंट दिखाते हुए नजर आया है। तो सबसे बड़ा रीज़न तो ये है कि आपको ग्लोबल ही यहाँ पे बिकवाली का माहौल नज़र आ रहा है। तो ये ग्लोबल इंपैक्ट इंडियन मार्केट पे सबसे ज़्यादा इंपैक्ट क्रिएट करता है और ये चीज़ें आपको पता ऑलरेडी होंगी। दूसरा रीज़न मैं आपको यहाँ पे बताऊं तो रुपी डॉलर इक्वेशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, यानी कि पहली बारी ऐसा हुआ है कि अठहत्तर रुपये से ज़्यादा का आपको यहाँ पे एक डॉलर नज़र आ रहा है। ये एक बहुत बड़ा रीज़न है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो रुपी ने अभी तक का सबसे बड़ा लो हिट किया है, जो कि निकल के आता है 78.29 पर डॉलर, यानी कि एक डॉलर आपको अठहत्तर रुपये उनतीस पैसे के बराबर नज़र आता है। और अगर आप देखो आज आज में करीबन 36 पॉइंट्स की गिरावट हुई है। और अगर आप यहाँ पे देखोगे तो जिस अकॉर्डिंग ये जो गिरावट हो रही है डॉलर और रुपी का सिनेरियो इक्वेशन खराब हो रही है, इससे जो डोमेस्टिक मार्केट है यानी कि इंडियन मार्केट है वो बहुत ही लेस अट्रैक्टिव होते हुए नज़र आ रहा है। यानी कि लोगों को अब इसमें बहुत ज़्यादा दिलचस्पी दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि लोगों को लग रहा है कि जो डोमेस्टिक इकोनॉमी है, डोमेस्टिक हालत है वो बिल्कुल ख़राब है और यहाँ से पैसा नहीं बनाया जा सकता। साथ ही अब हम यहाँ पे अपने तीसरे रीज़न पे चलें तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इंडिया का जो 10 साल का जी सेक है यानी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ है वो आपको करीबन करीबन 7.60% पे आते हुए नजर आया, करीबन 8 बीपीएस से इंक्रीज हुआ है। यूएस के 10 इयर्स जी सेक्स अगर आप देखोगे तो 3.24 पर अवेलेबल है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जिस अकॉर्डिंग यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट इंक्रीज हो रही है, लोग डेट इंस्ट्रूमेंट के लिए ज़्यादा अट्रैक्टिव हो रहे हैं, क्योंकि मार्केट में तो उनके पैसे आपको आधे से भी कम नज़र आ रहे हैं। तो ये एक पर्टिकुलर रीज़न है जिसकी वजह से अगर आप देखो तो यहाँ पे जो मार्केट में माल निकाला जा रहा है और डेट की तरफ इसको इंक्रीज़ किया जा रहा है। अब बहुत सारे लोग बोलते हुए नज़र आ रहे हैं कि सबसे बड़ा रीज़न यही है कि रेपो रेट को बढ़ा दिया है, इन्फ्लेशन बढ़ गई है। तो ये भी एक रीज़न तो है, ये तो मैं बोलूँगा कि रीज़न नहीं है, रीज़न तो है, इन्फ्लेशन जो बढ़ रही है, गवर्नमेंट यहाँ पे कुछ ऐसे फैसले अच्छे नहीं आ रहे हैं, तो वो आपको चीज़ें देखने को मिल रही है। सरकारी कंपनी की हालत ख़राब कर दे रही है गवर्नमेंट, डिफरेंट आपको यहाँ पे जो इनके डिसीजंस हैं वो भी आपको देखने को मिल रहे हैं, जिसकी वजह से I R C T C जैसी कंपनी खराब हो गई। तो आप देख पाओगे रीज़न तो है, लेकिन स्पेशली उसी चीज़ को रीज़न बताया जाए ये भी गलत है।
अब मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ चौथा रीज़न। सबसे बड़ा रीज़न में से एक रीज़न निकल के आता है कि जो बीजिंग की मोस्ट पॉपुलेटेड डिस्ट्रिक्ट है चायोंग, इसमें अगर आप देखोगे तो कोविड फिर से आ गया है और बहुत ही बुरी तरीके से फैलते हुए नजर आ रहा है। चाइना की बात क्या करूं मैं, इंडिया में भी आपको बताऊं तो 8000 न्यू केसेस आ गए हैं कोविड के। तो ये भी एक बहुत बड़ी दिक्कत वाली बात निकल के आ रही है और इसका इम्पैक्ट आपको डायरेक्टली मार्केट पर भी देखने को मिल रहा है। बाकी अगर हम यहाँ पे देखें तो डोमेस्टिक इन्फ्लेशन जो नज़र आती है, यानी कि सीपीआई के जो नंबर्स हैं वो आपको करीबन करीबन 7.10 के आसपास नज़र आते हैं। ये भी यहाँ पे आपको एक जो डरावना डेटा है वो नज़र आता है, जिसकी वजह से जो मार्केट की हालत है वो और ज़्यादा ख़राब हो रही है। वहीं अगर हम यूएस इन्फ्लेशन के बारे में बात करें तो वो करीबन 9% से भी आगे पहुंच सकता है। तो ये कुछ जो रीजंस हैं जो मैंने आपको इस वीडियो के थ्रू बताए हैं, ये मार्केट को डाउन साइड की तरफ लेते हुए नज़र आ रहे हैं। अब जो मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में आपको एक क्वेश्चन बोला था कि क्या निफ्टी 15,000 तक जा सकती है, तो मैं आपको डायरेक्टली बताऊं तो जिस अकॉर्डिंग हालात बने हुए हैं, अनटिल और अनलेस कोई एक बहुत बड़ा या बहुत बड़ा पॉजिटिव सिनेरियो नहीं होता तो चांसेस पूरे हैं। मैं आपको डरा नहीं रहा हूं, मैं आपको डायरेक्टली बता रहा हूं सो that आप भी अवेयर हो जाओ और अपनी इन्वेस्टमेंट उसी के अकॉर्डिंग करो। तो चांसेस तो हैं कि करेक्शन आएगा और आ सकता है, और हो सकता है एक दो दिन में रिकवरी हो, लेकिन उसके बाद और ज़्यादा करेक्शन आए। तो ये आपको अप्स एंड डाउन देखने को मिलेंगे। तभी मैंने आपको अपने दूसरे चैनल पे कुछ ऐसे ब्लू चिप स्टॉक्स भी बताए हैं जिनमें आप निवेश करके छोड़ सकते हो और रिस्क फ्री आप वहाँ पे रह सकते हो। कुछ स्टॉक्स ऐसे भी बताए हैं जिनमें आपको एफडी से बेटर रिटर्न मिल सकते हैं। तो ऐसे स्टॉक्स में आप निवेश कर सकते हो जहां से आपको फिक्स रिटर्न मिलते रहेंगे, रिस्क फ्री रिटर्न मिलेंगे और डेफिनेटली इस मार्केट फॉल से आप अपने आप को बचा सकते हो। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन देने का ट्राई किया है। वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।